मूत्रमाक संक्रमन या किद्नी संक्रमन एक प्रमुक स्वास्थ समस्या बन गई है यानि UTI और किद्नी इंफेक्शन एक बहुत ही बढ़ती हुई बिमारी होती जा रही है और जितना हमें UTI या किड्नी इंफेक्शन होता है उतने ही जल्दी हमारी किड्नी खराब हो जाती है ये समस्या आम तोर पर बैक्टेरिया के कारण होती है जो की हमारे मूद्रमाग के माध्यम से किड्नी तक पहुँचता है ये संक्रमन जो है वो पेशाप करते समय तीवर दर्द होता है पेशाप के साथ खून भी आ सकता है उल्टी, बुखार, शरीर मिठाकावर जैसे लक्षनों के साथ आता है किड्नी इंफेक्शन का जो उपचार है वो अगर टाइम से नहीं करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे किड्नी इंफेक्शन जब बढ़ जाता है तो किड्नी डामेज हो जाती है आम तोर पर डॉक्टर्स एंटिबाटिक्स देते हैं पट इस वीडियो में मैं आपको बिना एंटिबाटिक के यूटिया प्रॉबलम ये किड्नी इंफेक्शन को कैसे ठीक कर सकते हैं या कैसे उस दर्द को जो इंस्टेंटली हो रहा है उसे कैसे कंट्रोल में कर सकते हैं तो बहुत सारी ऐसी नाच्रल चीजे रहे हैं या होम रेमेडीज या नैच्रोपैति के ऐसे बहुत सारे तरीके हैं जिने करने से हमें तुरंट उस घर्थ में बहुत स्यादा होने अलगता है और सबसे पहले हमें ध्यान देना है कि जब भी हमें पता चलता है कि यह किड्नी पहले हैं जितना हम पानी पीएंगे जितना हम यूरें जाहेंगे उतनी जल्दी हमारे यूटियाइ या किड्नी का दर्थ है वह कम होगा हमें सात्विक फूद मतल्ब बहुत जादा तल्या गिला जंक फूद इस तरह के खाना नहीं खाना है और अगर इन सब चीज को करके आपको आगे बताने वाली हूं आपको फाइदा नहीं होता है तब अपने डॉक्टर को तुरंत कंसल्ट करें कि प्रॉब्लम कहां तक बढ़ चुकी है या क्या क्या प्रॉब्लम और है जिसके कारण वो दर्थ कंट्रोल में नहीं आ रहा है क्योंकि जो तरीके में आपको बताने वाली हूं उससे डेफिनेटली आपको दर्थ में फर्क पड़ेगा और यूटियाई पेशिंट्स को बिना किसी एंटिबैटिक के यूटियाई ठीक भी हो जाएगा नैच्रोपैती विविन प्राकतिक उपायों को प्रदान करती है जो किड्नी के स्वास्ट का समर्थन कर सकती है और किड्नी संक्रमन के लक्षनों को कम करने में भी बहुत जादा मदद करती है प्राकतिक उपजारों का जो सेवन है प्राकतिक उपज और हर्बल पदार्टों का सेवन करना चाहिए जैसे की क्रैंबरी जूस क्रैंबरी खाना सबसे ज़्यादा फायदे मन्द रहता है इस टैम पे अद्रक या नीबू का रस और अभी गर्मिया चल रही है तो आप नीबू पाने जितना पिएंगे जितना आप यूरिन जाएंगे उतने जल्दी आपके किड्नी का दर्द या यूटिया ठीक होगा किड्नी के स्वास्थ को सुधारने के लिए हमें बहुत जादा सात्विक फूट पे आना चाहिए प्राणायम और योगासन में सबसे बेस्ट जो योगासन है वो है ब्रस्तिका, अनुलोम, विलोम, उत्पादसना और पवन मुक्त आसना अगर ये सारे आप योगा धीरे धीरे प्राक्टिस करते हैं तो आप कहीं न कहीं अपने किड्नी प्राब्लम से, किड्नी दर्द से या किड्नी इंफेक्शन अगर आपको रेगुलर होता है तो वो आप ठीक हो जाएगा या जिनको kidney stone बार बार होता है उनको भी ये बहुत जादा फाइदा होगा अगर आहर में देखा जाए तो तला गिला बिल्कुल मत खाईए बहुत हलका खाना खाईए बहुत जादा पानी पीजिए अगर आप ये करते हैं तो कहीं न कहीं आपको धीरे धीरे अपने दर्द में फाइदा होने लगेगा अब हम बात करते हैं नैच्रोपैटी तरीके से जिने करने से आपको दर्द में डेफिनेटली 100% फाइदा होने वाला है सबसे महत्वपून है अगर आपको किद्नी में दर्ध होता है या यूटिया है तो अरंटी है कि आप बिना अंटिबाटिक के ठीक हो जाएंगे सबसे पहले करें एक गरम बैग जो है वो अपने पेट पे रख लें और कमर पे ठंडा बैग रखें ठंडा मीज बर्फ जितना ठंडा और गरम मीज जितना आप सहन कर सके उतना दोनों में अपोजट पेट की तरफ गरम और पीछ की तरफ ठंडा बैग रखें और दोनों को एक टावल से बांध लें एक कॉटन का कपड़ा या स्वापी जिसे बोलते हैं वो लेकर कमर पे नौर्मल पानी पी कर आप यूरिन पास करें आपको देखिएगा बहुत जल्दी फर्क पड़ेगा सबसे आसान और गारंटीड इलाज यूटियाय के लिए तो हर किसी के लिए चायो आदमी हो औरत हो नीम का पानी को बना कर रख लें अगर आपके घर के आसपास नीम है य इतनी बार अपने वजानल पात को साफ करते जाए या फिर जब आप नहा रहे हैं आपके चोटा सा टाब है तो उस टाब में कम से कम 15-20 मिनट या आदर हंटे के लिए बैट जाए और बहुत लंबी-लंबी सासे ले खासका लेरी लंबी-लंबी सासे लेने से वह नीम का पान पाट को क्लीन करते हैं तो भी आपको बहुत जादा फायदा होगा अगर आप नीम के पानी में थोड़ा फिटकरी का पानी भी मिला के उस पानी को भी यूज करते हैं तो भी आपको फायदा होगा यह तीन चीज सिर्फ नीम के पानी से रिलेटेड है और तब बात लिना य यह मेरी गारंटी है कि आपका UTI infection बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा जितना आप मैं आपको पहले भी बोल चुकी हूँ कि जितना आप पानी पीएंगे क्योंकि अगर आप तब में बैखने जा रहे हैं तो सबसे पहले पानी पी कर जाएं टब से बाहर निकलते से ही पानी पीएं और फिर यूरिन पास करें आप दिखेगा आपको उसी वक्त अपने पेइन में बहुत जादा डिफरेंस दिखेगा आपको यूरिन करते वक्त जो पेइन पहले हो रहा होगा वो सिर्फ ये प्रोसेस करने के बाद ही आपको यूरिन में पेन में डिफरेंस दिखाए देगा नीम का पानी, फिटकरी का पानी, थंडा गरम लपे ये तीन चीज आप बिल्कुल अजमाएं आपको डिफरेंस दिखने लगेगा दवाईयों को कम से कम इस्तिमाल करें और फिर मुझे कामेंट सेक्शन में लिखकर बताएं कि किसको कितना ज्यादा फाइदा हुआ है अगर इन सब को करने के बाद भी आपको फर्क नहीं परदा है तो फिर आप डॉक्टर से कंसल करें कि क्या ऐसी चीज है कि आपको तकलीफ दे रही है और अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राब करना बिल्कुल नहां भूले ऐसी ही होम रेमेडीज और नैच्रोपैथी ट्रीटमेंट मैं आपके लिए आगे वीडियो में बताती रहूंगी और मैं जब कहती हूँ कि मैं गैरंटी ले रही हूँ तो मैं उस चीज की गैरंटी लेती हूँ क्योंकि मैं बहुत सारे पेशेंट्स पे यह अजमा चुकी हूँ और जब वो ठीक हो जाते हैं तब ही मैं यह चीज की गारंटी लेती हूँ कि हाँ यह चीज करने से आपको फायदा होगा इसलिए प्लीज अजमाएं दवाईयों को कम से कम करें थोड़ी सी महनत अपने आप पे करने से हम ज़रूर ठीक होते हैं पर हमें अपने खाने पीने प अपने आपको क्योर कर रहे हैं बहुत भागदोर लाइफ में हम दवाईयां खाके अपने आपको टेंप्रेरी ठीक करते हैं पर पर्मनेंट ठीक करने के लिए हमें यह सब चीजों को अपनाना पड़ेगा तब ही हम अपने बॉड़ी को हेल्धी रख सकते हैं स्वस्त रहे मस रहें और खुश रहें टीक केर